Hello guys, welcome to studywithme channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे MSME के बारे में। तो गाइज आज इस वीडियो में जानेंगे MSME होता क्या है। तो इस वीडियो में MSME का मीनिंग और इसके बारे में पूरे डिटेल्स में आज इस वीडियो में जानेंगे। तो गाइज आए ही दिनों में आपने कई बार MSME का MSME word आपने न्यूज़ में, अखबारों में और बुक में आपने देखा होगा MSME के बारे में। तो आपको भी पता नहीं होगा कि MSME होता क्या है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि MSME होता क्या है और इसका work क्या होता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो studywithme को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। The full form of MSME. MSME का full form होता है micro small and medium enterprises. MSME में आज हम विजन, मिशन और FUNCTION देखेंगे। तो विजन की बात करें तो micro small and medium enterprises जितने भी कंपनी जो होंगे, ये सब सारे स्टार्टअप को एक तरीके से ग्लोबली में कम्पीट करने का मौका मिलेगा। वो अपने डेवलपमेंट को, अपने डेवलपमेंट करने को उन्हें मौका मिलेगा और इससे क्या होगा, इंडियन इकोनॉमी को ग्रोथ मिलेगा, जो कि सबके लिए अच्छा बात है। ये मिशन में देखेंगे तो इसमें जो प्रमोट किए जाएंगे MSME को ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए उन्हें प्रमोट किए जाएंगे। इसमें खादी और विलेज और कोयर इंडस्ट्रीज़ भी जो है वो सारे इंटरप्राइजेस अपने नए इंटरप्राइजेस को ओपन कर सकते हैं। इसके कारण क्या होगा कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जो है वो और बढ़ेगा, that means रोज़गार और इससे बढ़ावा मिलेगा और रोज़गार भी मिलेगा सभी, सभी को। और जो मिनिस्ट्री है, that means minister जो है वो लॉन्ग टर्म गोल अपना इसमें लगाए हुए हैं, जो कि इससे क्या होगा, MSME जो है इससे क्या होगा, मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा मिलेगा, कंट्री that means देश को, उनके देश के परफॉर्मेंस को MSME को लेकर छोटे स्मॉल जो है एंड मीडियम इंटरप्राइजेस है उन सभी को परफॉर्मेंस में अच्छा और उन्हें बढ़ावा देने के लिए उसे इम्प्रूव किया जाएगा और उन्हें स्किल के द्वारा और एंटरप्रेन्योरशिप के द्वारा उन्हें डेवलप किया जाएगा ताकि वो भी देश की इकोनॉमी को बढ़ा सके और एक तरीके से वो अपने मीडियम और स्मॉल इंटरप्राइजेस जो है वो भी आगे बढ़ सके, तो उन्हें भी डेवलप किया जाएगा। अब FUNCTION की बात करें तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है facilitation and credit flow to MSME। Second है improving competitiveness of MSME, that means competitive जो है, कंपटीशन जो है वो एम एस के द्वा-, MSME के द्वारा इम्प्रूव किया जाएगा। Improve manufacturing base through upgradation of technology, और जो मैन्युफैक्चरिंग बेस जो है उन्हें बढ़ावा दिया जाएगा, उन्हें अपग्रेड किया जाएगा न्यू टेक्नोलॉजी के द्वारा। Promotion of MSME through cluster base approach, उन्हें प्रमोशन भी किए जाएंगे जो MSME के थ्रू जो हैं वो सारे इंटरप्राइजेस को। मार्केटिंग सपोर्ट टू MSME, और जो स्मॉल और मीडियम एंड माइक्रो इंटरप्राइजेज है उन्हें मार्केटिंग के लिए सपोर्ट किया जाएगा मिनिस्टर के द्वारा। स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट में ट्रेनिंग दिए जाएंगे इन्हें। न्यू माइक्रो इंटरप्राइजेज जो है उन्हें prime minister employment generation programme के थ्रू क्रिएट किए जाएंगे, उन्हें बढ़ावा दिया जाएगा और उन्हें सपोर्ट दिया जाएगा। खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज़ को, khadi and village industries sector को उन्हें भी डेवलपमेंट किया जाएगा और उन्हें ग्रोथ किया जाएगा। लास्ट पॉइंट है growth and development of coir industry, इन्हें भी कोयर इंडस्ट्री को बढ़ावा दिया जाएगा एंड डेवलप किया जाएगा। The central government hereby notify the following criteria for classification of micro, small and medium enterprises, namely, that means central government के द्वारा यहाँ पे नोटिफाई, नोटिफाइज किया गया है, डेट मीन्स, नोटिफिकेशन दिया गया है कि जो क्राइटेरिया है क्लासिफिकेशन किया गया है micro, small and medium enterprises को, वो इस कुछ इस तरीके से किया गया है। फर्स्ट में हम देखें तो a micro enterprises where the investment in plant and machinery और equipment does not exceed 1 crore rupees and turnover does not exceed 5 crore rupees. That means micro enterprises के अंतर्गत उन्हें ही रखा जाएगा जिनका इन्वेस्टमेंट किया गया है प्लान में, प्लांट में, प्लांट में या फिर मशीनरी और इक्विपमेंट में, वो 1 करोड़ से एक्सीड नहीं होना चाहिए, 1 करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जो टर्नओवर है वो एक्सीड 5 करोड़ से एक्सीड नहीं होना चाहिए टर्नओवर। सेकेंड है a small enterprises where the investment in plant and machinery और equipment does not exceed 10 crore rupees and turnover does not exceed 50 crore rupees. और जो स्मॉल इंटरप्राइजेस है उनका इन्वेस्टमेंट जो होना चाहिए प्लांट पे और मशीनरी इक्विपमेंट पे वो 10 करोड़ रुपीज़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और उनके जो टर्नओवर है स्मॉल इंटरप्राइजेस को जो टर्नओवर है वो 50 करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये स्मॉल इंटरप्राइजेस के अंतर्गत में इन्हें रखा जाएगा। थर्ड में medium enterprises where the investment in plant and machinery और equipment does not exceed 50 crore rupees and turnover does not exceed 250 crore rupees. That means जो मीडियम इंटरप्राइजेस है उनका इन्वेस्टमेंट जो होना चाहिए प्लांट में और मशीनरी और इक्विपमेंट में वो एक्सीड नहीं होना चाहिए 50 करोड़ रुपीज़ से, और जो टर्नओवर है वो एक्सीड नहीं होना चाहिए, वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए 250 करोड़ रुपीज़ से। डेट मीन्स 250 करोड़ रुपीज़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए टर्नओवर उनके। ये, ये सारे क्राइटेरिया को डेट मीन्स थर्ड पॉइंट जो मैंने आपको बताया ये मीडियम क्राइटेरिया के अंदर में रखा जाएगा इनको।
This, this notification shall come into effect from one zero एक point zero seven point two zero two zero, that means एक सात दो हज़ार बीस से ये नोटिफिकेशन को लाया गया है। तो गाइज इस वीडियो में हमने बताया कि MSME का full form क्या होता है, MSME का विज़न क्या है, FUNCTION क्या है और उनके WORK क्या है। और लास्ट में मैंने आपको नोटिफिकेशन के बारे में बताया, नोटिस दैट मीन्स क्राइटेरिया जो जिनके अंतर्गत में स्मॉल, स्मॉल इंटरप्राइजेस को, माइक्रो इंटरप्राइजेस को एंड मीडियम इंटरप्राइजेस को बांटा गया है और उनके क्राइटेरिया सेट किया गया है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, कमेंट करके आप कोई भी डाउट क्लियर कर सकते हो। एंड हाँ गाइस, वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, तो प्लीज़ हमारे studywithme चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video.